हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका देखना ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने AstroFriend के साथ। आज आप लोगों का ऐसा दिल खुश करने का इरादा बना कि आप लोग भी क्या याद करेंगे कि आज AstroFriend ने कुछ दमदार ब्रह्मास्त्र दिया है। वैसे तो ब्रह्मास्त्र दमदार प्रतिदिन होता है, लेकिन आज का दमदार ब्रह्मास्त्र इसलिए है क्योंकि एक बहुत बड़ी समस्या का ब्रह्मास्त्र लेकर आए हैं और बहुत इजी लेके आए हैं। मोटापा एक ऐसी बीमारी है जो कि ना केवल आपके शरीर को खराब करती है बल्कि आपकी सोच को भी अब बहुत गलत दिशा में लेकर के जा रही है। छोटे-छोटे बच्चे बहुत मोटे हो जाते हैं, दुनिया भर का समय बर्बाद करते हैं, पसीना बहाने के चक्कर में डाइटिंग करते हैं, तमाम चीजें करते रहते हैं, लेकिन सुधार कैसे होगा जब कुंडली में योग ही नहीं है। आज हम आपको यही बताएंगे कि कैसे एक ऐसे ग्रह को हम लोग बैलेंस कर लें जिससे आपके शरीर से मोटापा जैसी बीमारी हर सप्ताह कुछ न कुछ कम होती जाए। दो शर्त केवल, नंबर एक नो नॉनवेज, नंबर दो पत्थर बिल्कुल नहीं। किसी भी चीज का पत्थर ना गले में ना हाथ में कहीं ना पहने रहिएगा। श्रृंगार के लिए और सगाई वाले पत्थरों को छोड़ दिया जाए, जो सगाई में डायमंड जैसा पत्थर आप लोग पहनते हैं वो तो फिर भी मैं श्रृंगार की वजह से अलाउ कर देता हूं, वैसे उसकी वजह से भी प्लैनेट्स और मतलब वो बुरे ही कंडीशन में जाते हैं। हम अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे लेकिन पत्थरों के कारण बुरा ही होगा। तभी तो कहते हैं पत्थर सत्यानाश करते हैं। चाहे वो जम्मू कश्मीर में हमारे सैनिकों पर फेंका जाने वाला पत्थर हो, चाहे वो पोंगा और ढोंगी पंडितों के द्वारा रिकमेंड करके ग्रहों को सुधरने की, ग्रहों को संतुलित करने की फरेबी बातें बता करके आपको लूटा जाता हो। तो पत्थर ना पहने रहिएगा और नॉनवेज छोड़ करके आप हर तरह से मस्त रहते हुए हर बुधवार, आज भी बुधवार है, पहला उपाय तो आज ही कर लीजिए, हर बुधवार इस प्रयोग को करिए, तब तक करिएगा जब तक लाभ न दिख जाए।
मुश्किल से एक दो बुधवार में आपको परिणाम दिखेगा। हाँ, एक छोटी सी शर्त है, कुंडली में दुबले होने की, वजन कम होने का योग चल रहा हो, वो पता कैसे चलेगा, आपके ऊपर दिमाग में प्रश्न आएगा, तो आप उपाय करिए, लाभ होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मुश्किल है। तो चलिए ये हम बताएंगे बस थोड़ी देर में, लेकिन पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि, सिंह राशि में चंद्रमा सुबह सात बजकर पैंतीस मिनट तक, इसके बाद कन्या राशि में। नक्षत्र आज का उत्तरा फाल्गुनी, योग आज का व्यतिपात, तदनुसार दिनांक 20 जून, दिन बुधवार। राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से एक बजकर तीस मिनट तक, अशुभ समय, कोई भी नया और शुभ काम न करें। गुलिक काल सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक, जो चाहें कर सकते हैं, हर एक काम आपका बन जाता है, शुभता आपके साथ बनी रहती है। अब ग्रहों की चर्चा कर लेते हैं। सूर्य बुध आज मिथुन में, शुक्र राहु कर्क में, सिंह राशि का चंद्रमा कब तक? सुबह सात पैंतीस तक, उसके बाद कन्या में प्रवेश। नक्षत्र आज का उत्तरा फाल्गुनी रहेगा, अर्थात सूर्य की दशा में आज का सूर्योदय। बृहस्पति तुला में, मंगल केतु मकर में, शनि धनु राशि में सूर्य की दशा चल रही है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के शुभ dainik rashifal की और बताते हैं प्रत्येक राशियों को आज का आपका दिन कैसा बीतेगा हमारे साथ। Have a great day only with me. मेष राशि, बहुत मेहनत करना पड़ेगा, लाभ भी आपको साथ के साथ हाथ के हाथ मिलता जाएगा। कल के अधूरे काम को आज गति दे सकते हैं। आज पति पत्नी के साथ कुछ वैचारिक दूरी बन सकती है मेष वालों के लिए। विदेश जाने का ख्वाब पूरा हो सकता है। विदेशी मुद्रा का आवागमन हो सकता है। स्वास्थ्य में सुधार होगा, घुटने की दिक्कत परेशान करेगी, बाकी स्वास्थ्य सुधरेगा। घुटने की दिक्कत मतलब हड्डी से संबंधित सूर्य का नक्षत्र है। शुभ रंग आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत चौवन, फिफ्टी फोर। वृषभ राशि, आज वृषभ राशि वालों के लिए किसी बहुत पुराने पेंडिंग काम को पूरा करने का दिन आ गया है। पिता के साथ तालमेल अच्छा बनेगा। कोई बहुत पुराना मित्र आपके काम आएगा। किसी बड़ी समस्या के वजह से दोपहर चार बजे के बाद, तीन बजे के बाद थोड़ा सा स्ट्रेस होगा, लेकिन अगर किसी बड़े बुजुर्ग का साथ ले लेंगे तो उसमें भी आपको जीत मिलेगी। खुद से यात्रा अवॉइड करिएगा।
मन की बात शेयर ना करिएगा। वृषभ राशि वाले, शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, आज बड़बोलापन आपके लिए घातक रहेगा। अपने मन की बात बहुत ज्यादा अगर किसी से साझा कर देंगे तो भी स्थिति आपके लिए ठीक नहीं आएगी। घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं। आज मिथुन राशि वालों के लिए चल अचल संपत्ति की खरीद फरोख्त का दिन बहुत अच्छा है। कोई लंगोटिया यार, कोई घनिष्ठ मित्र आज चीट कर सकता है। आंतरिक प्रसन्नता आज बाहर दिखाई देगी। चलता व्यापार उन्नति करेगा और अच्छा चलेगा। रुके धन की प्राप्ति भी मिथुन वालों को आज हो रही है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत इक्यावन, फिफ्टी वन। कर्क राशि, चंद्रमा सिंहस्थ और फिर कन्या राशि का मिला जुला फल रहेगा आज कर्क वालों के लिए। तो फर्स्ट हाफ दिन का बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन जो सेकेंड हाफ है बारह एक बजे के बाद का समय, वो कई प्रकार से ऐतिहासिक होगा। रुके धन की प्राप्ति होगी। आज कर्क राशि वालों के लिए पत्नी के साथ मनमुटाव को खत्म करने का दिन है। धन संपदा का लाभ मिलेगा। कर्क राशि वालों के लिए आज के दिन लड़ाई झगड़े से बचने का दिन है। मत लड़िएगा, मत झगड़िएगा। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। सिंह राशि, क्रोध की अधिकता आज किसी रिश्ते को समाप्त कर सकती है। आज सरकारी महकमे में आपका दबदबा रहेगा। आज पेंडिंग काम पूरे हो सकते हैं। प्रशासनिक रूप से अपने आप को शुभ पाएंगे। बड़े फैसले कल पर टाल दें, बड़ों का आशीर्वाद लेते रहें। किसी अनजान पर भरोसा भारी पड़ सकता है। दोपहर दो बजकर चालीस मिनट के बाद अपने आप को संयत रखिएगा। बड़बोलेपन से बचिएगा। जनरेशन गैप को एक्सेप्ट करिएगा। आज खुद से यात्रा ना करें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन, फिफ्टी थ्री। कन्या राशि, राइट हैंड वाला रास्ता उपयुक्त है, लेफ्ट हैंड ठीक नहीं है। कोई मित्र आपको चीट करना चाहता है, उसको समझने का प्रयास करिएगा। अपने पौरुष पर, अपने बल पर भरोसा रखिएगा। किसी के सहारे की आवश्यकता कदापि नहीं है। और वैसे भी जब आपका एस्ट्रो फ्रेंड आपके साथ है तो आपको वैसे कहां सहारे की आवश्यकता है। जितना अपने आप को स्ट्रांग रख सकते हैं स्ट्रांग रखने का प्रयास करिएगा। मोटे इन्वेस्टमेंट से बचने की आवश्यकता है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचास। तुला राशि, चमत्कार दिखाने वाला दिन, नई नौकरी दिलाने वाला दिन, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड में पैचअप कराने वाला दिन, नया वाहन दिलवाने वाला दिन, बच्चे का एडमिशन कराने वाला दिन, होठों पे खुशियां लाने वाला दिन। आज का दिन तुला राशि वालों के लिए हर प्रकार से ऐतिहासिक है। आज के दिन को जितना आप कैश कर सकते हैं कर लीजिएगा, फिर ना कहिएगा बताया नहीं। ये अंदाज है आपका जिसमें आज आप जिएंगे। शुभ रंग बैगनी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। वृश्चिक राशि आपके एस्ट्रो फ्रेंड वाली राशि, जी हाँ, मेरी मून साइन, मेरी चंद्र राशि वृश्चिक ही है। तो आज कुछ तूफानी होगा, कुछ बहुत अच्छा होगा। आंतरिक रूप से आज बहुत प्रसन्न आप महसूस करेंगे। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए किसी नए दोस्त से, किसी नए यार से मिलने का दिन है। रुके काम को आज एक गति दे सकते हैं। आज एक अलग तरह की खुशी आपके साथ जुड़ जाएगी। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए आज को ही एक्सेप्ट करने का दिन है। थोड़ा सा गहरा, गहराई में पहुंचा दिया, थोड़ी गहरी बात बता दिया। तो जब हम किसी सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उसमें से कुछ क्रीमी निकलता है। शुभ रंग आपके लिए ब्राउन, भाग्य प्रतिशत उनसठ। धनुराशि, धनुराशि वालों के लिए आज के दिन नए इन्वेस्टमेंट से बचने का समय है। कोई बहुत करीबी मित्र आपका धोखा दे सकता है। क्रोध पर अंकुश रखिएगा। मांगलिक कार्य होगा, कहीं धार्मिक यात्राओं में जा सकते हैं आज। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए और शिक्षा क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज बहुत खास दिन है। कोई गुड न्यूज दोपहर तीन बजकर तेरह मिनट के बाद आपके लिए शुभ होने जा रहा है। मतलब बहुत बड़ी खुशखबरी आएगी। शादी तय हो सकती है। पति पत्नी का टकराव प्यार में बदल सकता है। आज धनु के लिए नीला रंग शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, यारी निभा लेंगे आज। वाहन से लंबी यात्रा कर सकते हैं खुद चलाकर।
सरकारी महकमे में तूती बोलेगी, मन चाहे स्थानांतरण की तरफ आप विचार कर सकते हैं। मित्रों के साथ आज अच्छा वक्त बिताएंगे। किसी पेंडिंग पड़े काम को भी आज गति दे सकते हैं। हर प्रकार की शुभता आज आपके साथ है। घर में मांगलिक कार्य भी हो सकता है। भाई के साथ चला रहा विवाद खत्म कर सकते हैं। पॉजिटिव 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 रहेंगे आज। तब अरे हम हैं, सकारात्मकता है। आप अभी जब ऑफिस से कदम निकाल रहे हैं और सामने हम मुस्कुरा रहे हैं तो ये फील यहां गुदगुदा जाता होगा। यकीन मानिए, इतनी डीप फीलिंग के साथ हम एक कार्यक्रम करते हैं आप लोगों के लिए कि आज तक कभी हमको ऐसा नहीं लगा कि हम एक स्टूडियो में बैठ के कर रहे हैं, कभी नहीं लगा। लगता कि सच में हम आपको इंडिविजुअली आपका राशिफल बता रहे हैं, सुना रहे हैं, बिल्कुल हम लोग आमने सामने हैं। ये हमें फीलिंग जितनी डीप है, वो डीपनेस की वजह से आप सबको भी हम वही फील करवा सकते हैं, करवा देते हैं। मतलब वो कनेक्शन में जोड़ लेता हूं आप लोगों की अंतरात्मा से। बहुत बड़ा कोई दुर्भाग्यशाली होगा वो नहीं जुड़ेगा, लेकिन अगर आपका भाग्य साथ दे रहा है तो इस समय आपके होठों पर मुस्कान है। मकर के लिए शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत बासठ। कुंभ राशि, एक अलग तरह का एहसास आज होगा। आज सही निर्णय लेने के कारण शुभता आपके साथ जुड़ जाएगी। मांगलिक कार्यों में मन लगेगा, यात्रा लाभदायक होगी। धन अगर फंसा था तो आज वापस मिलेगा। किसी बड़ी समस्या से आज मुक्ति मिलेगी। माता-पिता के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। आज नई नौकरी के लिए प्रयास टाल दीजिएगा। चंद्रमा की स्थिति दो राशियों में होने के कारण ठीक नहीं है। कुंभ राशि वालों के लिए विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। विदेश जाने की कोशिश आपकी सफल हो सकती है। मन में आज कोई अज्ञात आशंका डरा सकती है। आज कुंभ राशि वालों के लिए एक और खास हिदायत है, कोई उधार मांगने आए तो ना दें, तभी बेहतर है। आज कुंभ राशि वालों के लिए शिक्षा में पूरी तरह से रमने का दिन है। लग जाइएगा, क्योंकि आप शिक्षा से विमुख हो रहे थे।
खुद ड्राइव न करें तो बेहतर है। कला मनोरंजन क्षेत्र से जुड़े कुंभ राशि के लोग आज बहुत खास कर जाएंगे। शुभ रंग आसमानी, भाग्य प्रतिशत पैंसठ, सिक्सटी फाइव, बहुत अच्छा। अंतिम राशि मीन। आज मीन राशि वालों के लिए एक सौगात मिलने वाला है। कुछ इनाम पाएंगे जो आपके लिए बेहद खास रहेगा, बेहद सकारात्मक रहेगा। किसी मित्र से आज दोस्ती गहरी होगी। धन संपदा का लाभ आपको पूरी तरह से मिल रहा है। प्रसिद्धि आपके साथ है। आज के दिन रुकावटों को दूर करने में आप सक्षम होंगे। नई नौकरी का प्रयास मीन राशि वाले आज जरूर करें। संभव है कि आज अपॉइंटमेंट लेटर मिल ही जाए। प्रेम में आज का दिन थोड़ा सा मायूस करेगा। ऑरेंज कलर शुभ, नारंगी रंग की शुभता है। अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। चलिए बारी आ गई है जानने की अब आज के भाग्याक्षर की। जानते हैं भाग्याक्षर आपको बताएं, लेकिन हम ये भी बता देते हैं कि आप सबके लिए, आप सबकी भारी मांग पर मोटापे को दूर करने वाला ब्रह्मास्त्र, हर बुधवार मोटापा यूं होगा दूर चुटकियों में, ये थोड़ी देर में बताएंगे। पहले जानिए आज का भाग्याक्षर। मेष ऋषि वाला री, वृषभ ता, मिथुन चा अक्षर, कर्क दा, सिंह भा अक्षर, कन्या रा, तुला थ अक्षर, वृश्चिक छा, धनु ढ अक्षर, मकर झ, कुंभ ब अक्षर और मीन छोटा ऊ। यही आपका अपना भाग्याक्षर। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना है, पॉकेट में रख लेना है और जो कल हमने अक्षर दिया था दो भागों में करके किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। चमत्कार आपके सामने रहेगा। बहुत शुक्रिया आप सबका इस दिव्य प्यार के लिए। अब आज की सक्सेस की। लेफ्ट हथेली के मिडिल फिंगर में थोड़ा सा काजल, पेंसिल वाला चाहे डिब्बी वाला, हल्का सा लगा लीजिए। डिब्बी में ही ऐसे डाल दीजिए हाथ, थोड़ा सा निकल जाइए घर के। हर प्रकार की शुभता आपके साथ। और आइए अब जानते हैं आज का खास ब्रह्मास्त्र।
मोटापा बड़ी बीमारी, अपने हाथ में नहीं, खास तौर पर महिलाओं के लिए। उनका तो पूरा शरीर खराब हो जाता है। कम उम्र में थायराइड हो जाए तो मोटापा कुछ न कुछ रीज़न बन जाता है। बचपन से ही बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, रहेंगे चौदह पंद्रह साल के लगते हैं बीस बाईस साल के, मोटापे की वजह से। छोटी बहन बड़ी लगती है, बड़ी बहन छोटी लगती है। शरीर है, क्या कर सकते हैं। तो ये सब हमने एक प्रयोग बताया था लौकी वाला, वो थोड़ा टफ है, कम लोग कर पाए, इसलिए आप सबकी भारी मांग पर यह दिव्य प्रयोग हम लेकर आए हैं। एवरी वेडनेसडे, हर बुधवार करिए। 100 ग्राम 200 ग्राम कम होगा ही होगा। 100 में से 90 का होगा, 10 का हो सकता है ना हो, लेकिन 90 का होगा। 10 जिनका नहीं होगा that means उनकी कुंडली में योग नहीं है। अगर कुंडली में योग है तो शत प्रतिशत ये प्रयोग, ये एक्सपेरिमेंट असर करेगा, कर सकता है नहीं, करेगा। क्या है प्रयोग? बुध का हमने क्या इसमें करेक्शन जोड़ा, इसके पीछे का लॉजिक दे देता हूं। बुध सबसे छरहरी काया का एक चंचल प्लैनेट है। चंद्रमा के बाद अगर किसी के पास चंचलता है तो वो मरकरी के पास है, बुध के पास है, जो राजकुमार ग्रह है, जो छोटा बच्चा है, पांच साल का बच्चा है, वो जितना फुर्तीला होता है that means वो एक्टिवनेस है। और मोटापा के साथ जो सबसे बड़ी बीमारी आती है, रोग आता है, वो है सुस्ती। अगर सुस्ती है तो समझ लीजिए कि आपका मोटापा ग्रहों के द्वारा थोपा गया है। कुछ मोटे लोग जो कोरियोग्राफर होते हैं वो थोड़े से फुर्तीले होते हैं। आप लोग देखते होंगे टेलीविजन में भी शो आता है कि कई मोटे लोग गजब का डांस करते हैं, तो वो एक एक्सेप्शनल केस है। लेकिन इन जनरल मोटे लोगों को नींद जल्दी आती है, नींद ज़्यादा आती है, सोते रहते हैं, हरदम चलते रहते हैं, हाँफ जाते हैं, कई तरह की दिक्कत मोटापे के साथ चलने लग जाती है। ऐसे में that means यही होता है कि उनका मरकरी पीड़ित होता है। तो बुधवार के दिन हमने ये प्रयोग लिया है जिससे हम आपको तर्क संगतता के साथ जोड़ सकें। अंदर बाकी सामग्रियों में किन किन ग्रहों का समावेश है ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। उपाय आपके सामने। एक मनी प्लांट का पत्ता लेना है, उस पर अपना वजन लिख दीजिए, जो भी वजन है, 70 किलो, 80 किलो, 90 किलो, 100 किलो, जितना हो सके। अपना वजन लिखने के बाद क्या करना वो बताएंगे, लेकिन जान लीजिए, सिंदूर और सरसों का तेल, लाल वाला सिंदूर मिक्स कर लीजिए, उसमें 4-6 बूंद सरसों का तेल डालकर चम्मच में घोलिए और दाहिने हाथ की मिडिल फिंगर से लिखिए 70 किलो। इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, 70 डिजिट न्यूमेरिकल के जी, किलो, किलोग्राम। वैसे हिंदी में लिखें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि हम लोग भारतवर्ष में हैं, इफेक्टिव रहेगा, बृहस्पति सूर्य का समावेश हो जाएगा अपनी मातृभाषा में।
इसके बाद एक चुटकी केवल काला तिल, एक चुटकी डाल दीजिए और इसे एक कागज़ में पत्ते को फोल्ड कर दीजिए। इसे पत्ता कागज़ पे रखें, कागज़ को थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए क्योंकि सिंदूर और तेल से गीला है और आपकी पॉकेट आदि में लग सकता है। इसके बाद एक पूरे दिन अपने पास रखिए। कागज़ से भी लग सकता है, इसलिए आप लोग थोड़ा कागज़ को ज़्यादा फोल्ड कर लीजिए या पॉलीथीन में डाल दीजिएगा, उसको रख लीजिए। एक दिन पूरे रखिए, 24 घंटे। अगले दिन गुरुवार के दिन, थर्सडे के दिन, इसे किसी लंबे पेड़ के नीचे ड्रॉप कर दीजिएगा। बस इतना सा करिए और इसका आनंद उठाइए। हम पूरी उम्मीद करते हैं कि आप सभी मित्रों को मोटापे से मुक्ति में आपकी इस एस्ट्रो फ्रेंड का एक बड़ा हाथ फील होगा। इस वीडियो को, इस कार्यक्रम को जितना हो सके दबा के शेयर करिए, एक जन चेतना के रूप में शेयर करिए, जिससे लोगों को आप स्वस्थ रख सकें, हेल्दी रख सकें, मोटापे की बीमारी से बचा सकें। विश्वास का खेल है मित्रों, आप विश्वास के साथ हमसे जुड़िए, हम आपको रिजल्ट दिखाएंगे। शर्त सिर्फ दो, as usual, no stones and no non veg. कब तक? जब तक हम कहें ना। हम क्या कभी कहेंगे ना। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आते हैं अहमदाबाद और उसके बाद लखनऊ। अपॉइंटमेंट के लिए नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं। हॉन्टेड सीरीज का इंतजार ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, जल्दी ही आपके सामने लेकर आएंगे। नाम वगैरह फिर से एक बार रिवाइज हुआ है, नाम वगैरह भी हम चेंज कर रहे हैं। शुक्रिया, धन्यवाद। Have a nice day, keep smiling. हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।